Hello friends, welcome to my YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो के अंदर अभी हम लोग धातु और उनके यौगिक से संबंधित तीस ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं जो कि आपके आने वाले एग्जाम से railway, NTPC, group D, SSC, police exam और सभी प्रतियोगिता परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें, जो पास वाले घंटे का निशान है उसे भी ऑन कर दें। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर हमारा पहला क्वेश्चन है, चाकू से काटे जा सकने वाली धातु निम्नलिखित में से कौन सी है? तो देखिए, चाकू से काटे जा सकने वाली जो धातु है वो है सोडियम धातु, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। सोडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है? तो देखिए, सोडियम का परमाणु क्रमांक ये ग्यारह जो है ये सोडियम का परमाणु क्रमांक होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर टू है, समुद्र में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण पाया जाता है? तो देखिए, समुद्र में सबसे अधिक मात्रा में ये सोडियम क्लोराइड पाया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री है, सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह क्या होगा? तो देखिए, सोडियम के टुकड़े को यदि पानी में डाला जाए तो वह तैरते हुए जो है जलने लगेगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा चौथा नंबर क्वेश्चन है, एन ए ओ एच रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए, एन ए ओ एच रासायनिक यौगिक का सामान्य नाम ये कास्टिक सोडा है। क्या है? कास्टिक सोडा है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा पांचवा नंबर क्वेश्चन है, धोवन सोडा का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए, धोवन सोडा का रासायनिक नाम ये सोडियम कार्बोनेट जो है ये धोवन सोडा का रासायनिक नाम है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए, खाने वाला सोडा का रासायनिक नाम ये सोडियम बाइकार्बोनेट है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा छठा नंबर क्वेश्चन है, फोटोग्राफी में समानता प्रयोग किया जाने वाला हाइपोबिलियन का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए, फोटोग्राफी में समानता प्रयोग किया जाने वाला हाइपोबिलियन का रासायनिक नाम ये सोडियम थायोसल्फेट है। क्या है? सोडियम थायोसल्फेट है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा सातवां नंबर क्वेश्चन है, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र ये N H C O three जो है ये बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पर हमारा आठवां नंबर क्वेश्चन है, साधारण नमक का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए साधारण नमक का रासायनिक नाम है ये सोडियम क्लोराइड जो है ये साधारण नमक का रासायनिक नाम है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है साधारण नमक का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए साधारण नमक का रासायनिक सूत्र ये एन ए सी एल जो है ये साधारण नमक का रासायनिक सूत्र है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा नाइन्थ नंबर क्वेश्चन है, हाइपो का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए हाइपो का रासायनिक सूत्र ये N A two H two O three dot five H two O जो है ये हाइपो का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा दसवां नंबर क्वेश्चन है, सोडियम एल्यूमिनेट का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए सोडियम एल्यूमिनेट का रासायनिक सूत्र ये N A A I O two जो है ये सोडियम एल्यूमिनेट का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन है, सोडा लाइम निम्नलिखित में से किसका मिश्रण है? तो देखिए सोडा लाइम जो है ये N A O H plus C A O का मिश्रण है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा बारहवां नंबर क्वेश्चन है, कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र ये एन ए ओ एच जो है ये कास्टिक सोडा का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम ये सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है ये कास्टिक सोडा का रासायनिक नाम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा तेरहवां नंबर क्वेश्चन है, ग्लाबर साल्ट का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए ग्लाबर साल्ट का रासायनिक सूत्र ये N A N A two S O four dot ten H two O जो है ये ग्लाबर साल्ट का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा फोर्टी नंबर क्वेश्चन है, बॉक्साइट से एल्युमिनियम का निष्कर्षण निम्नलिखित में से किसके द्वारा किया जाता है? तो देखिए बॉक्साइट से एल्युमिनियम का निष्कर्षण ये किया जाता है विद्युत अपघटन विधि के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? विद्युत अपघटन विधि के द्वारा किया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है कि बॉक्साइट ये किसका अयस्क है? तो देखिए बॉक्साइट जो है ये एल्यूमिनियम का अयस्क है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है, बोरेक्स लवण का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए बोरेक्स लवण का रासायनिक सूत्र ये N A two B four O seven dot ten H two O जो है ये बोरेक्स लवण का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा सोलहवां नंबर क्वेश्चन है, क्लोरोफिल अणु में निम्नलिखित में से क्या मौजूद होता है? तो देखिए क्लोरोफिल अणु में ये मैग्नीशियम मौजूद होता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। और ये एग्जाम पूछा है कि पत्तियों का हरा रंग ये किसके कारण होता है? तो देखिए पत्तियों का जो हरा रंग होता है वो होता है क्लोरोफिल के कारण, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा सेवेंटी नंबर क्वेश्चन है, सोडियम धातु को ए, सोडियम धातु को आमतौर पर किस में डुबा कर रखा जाता है? तो देखिए सोडियम धातु को आमतौर पर ये मिट्टी के तेल में डुबा कर रखा जाता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा एटी नंबर क्वेश्चन है, हालमार्क का चिन्ह निम्नलिखित में से किन उत्पादों पर लगाया जाता है? तो देखिए हालमार्क का चिन्ह ये स्वर्ण आभूषणों के उत्पादों पर लगाया जाता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा उन्नीसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस यौगिक का प्रयोग अग्निरोधक कपड़ा बनाने में किया जाता है? तो देखिए अग्निरोधक कपड़ा बनाने में ये एल्यूमिनियम सल्फेट का प्रयोग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा बीसवां नंबर क्वेश्चन है, रक्त स्राव को रोकने के लिए आमतौर पर किस एल्यूमिनियम लवण का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए रक्त स्राव को रोकने के लिए ये आमतौर पर पोटास एलम का प्रयोग किया जाता है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम ये कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट है। क्या है? कैल्शियम सल्फेट हाइड्रेट जो है ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक नाम है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र क्या है? तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है ये C A S O four dot one by two H two O जो है ये प्लास्टर ऑफ पेरिस का रासायनिक सूत्र है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा बाईसवां नंबर क्वेश्चन है, इप्सम साल्ट का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए इप्सम साल्ट का रासायनिक सूत्र ये है M G S O four dot seven H two O जो है ये इप्सम साल्ट का रासायनिक सूत्र है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा तेईसवां नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु नाइट्रोजन से जलती है? तो बताइए इनमें से कौन सी धातु जो है ये नाइट्रोजन से जलती है? तो देखिए ये है मैग्नीशियम, ठीक, मैग्नीशियम धातु जो है ये नाइट्रोजन से जलती है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा चौबीसवां नंबर क्वेश्चन है, सोने के आभूषण बनाते समय कौन सी धातु मिलाई जाती है? तो देखिए सोने के सोने के आभूषण बनाते समय ये तांबा धातु मिलाई जाती है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है कि आभूषण बनाने के लिए कितने कैरेट सोने का उपयोग किया जाता है? तो देखिए आभूषण बनाने के लिए ये बाईस कैरेट सोने का उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा पच्चीसवां नंबर क्वेश्चन है, मैग्नीशियम धातु का निष्कर्षण निम्नलिखित में से किस अयस्क से किया जाता है? तो देखिए मैग्नीशियम धातु का निष्कर्षण जो है ये किया जाता है कार्नेलाइट से। किसके द्वारा किया जाता है? कार्नेलाइट से किया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा छब्बीसवां नंबर क्वेश्चन है, नीला थोथा का रासायनिक सूत्र निम्नलिखित में से क्या है? तो देखिए नीला थोथा का रासायनिक सूत्र ये है C U S O four dot five H two O जो है ये नीला थोथा का रासायनिक सूत्र है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। और ये तो एग्जाम पूछा है कि नीला थोथा का रासायनिक नाम क्या है? तो देखिए नीला थोथा का रासायनिक नाम ये कॉपर सल्फेट जो है ये नीला थोथा का रासायनिक नाम है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा seven twenty seven number question है, निम्नलिखित में से किस खनिज द्वारा लोहा प्राप्त किया जाता है? तो देखिए लोहा जो है ये प्राप्त किया जाता है हेमेटाइट के द्वारा। किसके द्वारा किया जाता है? हेमेटाइट के द्वारा किया जाता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पर हमारा अट्ठाईसवां नंबर क्वेश्चन है, फोटोग्राफी फोटोग्राफी प्लेट पर निम्नलिखित में से किसकी परत चढ़ाई जाती है? तो देखिए फोटोग्राफी प्लेट पर ये चढ़ाई जाती है सिल्वर ब्रोमाइड की परत। किसकी परत चढ़ाई जाती है? सिल्वर ब्रोमाइड की परत चढ़ाई जाती है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा लास्ट वीडियो में पूछा गया प्रश्न है, देखिए प्रश्न पूछा गया था ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2019 से किसे सम्मानित किया गया है? तो देखिए ग्लोबल गोलकीपर अवार्ड 2019 से ये सम्मानित किया गया है श्री नरेंद्र मोदी जी को, ठीक है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर हमारा आज का क्वेश्चन है, अठारह कैरेट सोना में शुद्ध सोना कितना प्रतिशत होता है? तो देखिए यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिया गया है, आपको इसमें बताना रहेगा कि अठारह कैरेट सोना में शुद्ध सोना जो है कितना प्रतिशत होता है। तो दोस्तों आप इसके आंसर जो है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो जो है आपके यहाँ पे मिलते रहेंगे। आप बस वीडियो को लाइक कर दिया करें, चैनल पर नया है तो चैनल को क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। Thanks for watching.